नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आज के इस वीडियो में हम वीडियो vpdo और Lower Pcs Exam के लिए सामान्य ज्ञान की Top Expected Question लेके आए हैं। ये जो क्वेश्चन है ये सिलेबस पे बेस्ड क्वेश्चन है, एग्जाम रिलेवेंट क्वेश्चन है और क्वेश्चन जिस टाइप के आते हैं उसी टाइप के क्वेश्चन हमने इसमें लिए हैं। ठीक है, तो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण ये वीडियो रहेगी आपके लिए, वीडियो को अंत तक देखिए। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो ऑप्शन आपके सामने है हंटर आयोग 1882, लॉर्ड मैकाले स्मरण पत्र 1835, वुड डिस्पैच 1854, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1905। तो इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है आपको बताना है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1905। ये सुमेलित नहीं है, ये सही आंसर नहीं है। ठीक है, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम आता है 1904 में। ठीक है, अब एक एक करके सबके बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए जो यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं सारी शिक्षा से संबंधित हैं। ठीक है, हंटर आयोग देखिए 1882 में ये आता है। इस आयोग का गठन विलियम हंटर की अध्यक्षता में किया जाता है, इसलिए इसका नाम हंटर आयोग रखा जाता है। ठीक है, और इस टाइम जो है भारत का वाइसराय कौन होता है? लॉर्ड रिपन। ठीक है, रिपन के कार्यकाल में हंटर आयोग का गठन किया जाता है। रिपन का कार्यकाल बाय the way रहता है 1880 से लेकर के अठारह सौ चौरासी तक। ठीक है, नेक्स्ट देखिए लॉर्ड मैकाले स्मरण पत्र। तो लॉर्ड मैकाले ने स्मरण पत्र है 1835 का, काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि अंग्रेजी शिक्षा की नींव यहीं से होती है भारत में। भारत में अंग्रेजी शिक्षा का जनक जो है लॉर्ड मैकाले को ही कहा जाता है। और इस टाइम पे जो है भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड विलियम बेंटिंक। ठीक है, बेंटिंक जो है इस टाइम पे गवर्नर जनरल था। वुड डिस्पैच 1854 में आता है और वुड डिस्पैच जो था आपका जो लॉर्ड मैकाले स्मरण पत्र था इसी में सुधार किया गया था। वुड डिस्पैच को चार्ल्स वुड घोषणा पत्र या चार्ल्स वुड सुझाव पत्र भी कहते हैं, क्योंकि चार्ल्स वुड ने ही इसका सुझाव दिया था उस टाइम पर जो भारत के गवर्नर जनरल थे जिसका नाम था लॉर्ड डलहौजी। ठीक है, डलहौजी को एक घोषणा पत्र देते हैं, एक सुझाव पत्र देते हैं जिसको कहते हैं वुड डिस्पैच। ठीक है, और वुड डिस्पैच को भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है, क्योंकि देखिए जितने भी आयोग बने, जितने भी सुझाव पत्र इससे पहले थे, चाहे वो मैकाले का स्मरण पत्र हो या हंटर आयोग हो, ये सभी इतने सफल नहीं रहे जितना वुड डिस्पैच था, क्योंकि इसमें जो सुझाव दिए गए थे वो काफ़ी अच्छे थे। जैसे कि उच्च शिक्षा अंग्रेजी में होगी और जो स्कूली शिक्षा होगी लोकल लैंग्वेज में होगी। ठीक है, जैसे कि मैकाले का जो स्मरण पत्र था इसमें जो है सभी शिक्षा को जो है अंग्रेजी में करने का प्रस्ताव दिया गया था। तो वुड डिस्पैच लॉर्ड डलहौजी के टाइम पर अठारह सौ चौवन में आता है। अगला है भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904। ठीक है, तो ये 1904 यानी कि लॉर्ड कर्जन इस टाइम पे वायसराय होगा भारत का। वायसराय कौन होगा? Lord Curzon. लॉर्ड कर्जन के टाइम पे भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम आता है, काफी ज्यादा महत्वपूर्ण अधिनियम है। तो इस प्रश्न में क्या क्या रखना आपको, हंटर आयोग 1882 में आता है रिपन के कार्यकाल में।
लॉर्ड मेकाले स्मरण पत्र 1835 में, और लॉर्ड मेकाले को ही भारतीय अंग्रेजी शिक्षा का जनक कहा जाता है। वुड डिस्पैच 1854 में आता है और इस टाइम पे भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड डलहौजी, ठीक है। और इसी को ही भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 में आता है कर्जन के टाइम पीरियड में। तो ये सभी जो है शिक्षा में सुधार के लिए बनाए गए आयोग और अधिनियम है। बढ़ते हैं आगे। अगला है कांगकुंग, लियानलिन और चेन चेन निम्न में से किससे संबंधित है? तो आपसे पूछा गया है कांगकोंग, लियानलिन और चेन चेन निम्न में से किससे संबंधित है? तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, एशियाई खेल 2022, ठीक है। तो कांगकोंग, लियान लियान और चेन चेन जो है ये तीन रोबोट हैं, ठीक है। तीन क्या है? रोबोट हैं, ये रोबोट के नेम है। और ये जो है 2022 एशियन खेलों के मैस्कॉट हैं, शुभंकर हैं, ठीक है। 2022 में एशियन खेल कहाँ पर होंगे? ये होंगे चाइना में, ठीक है। चाइना में होंगे एशियन खेल 2022 में, आपको ये याद रखना है। इससे पहले कहाँ हुए थे? 2018 में हुए थे, ठीक है। चार सालों में होते एशियन खेल। इंडोनेशिया में हुए थे इससे पहले, ठीक है, इंडोनेशिया में, इंडोनेशिया के जकार्ता में हुए थे। और जो 2022 के एशियन खेल है ये नाइनटीन्थ नंबर के हैं, दो हज़ार, दो हज़ार अठारह में एटीन्थ नंबर के थे, ठीक है। दो हज़ार अठारह एटीन्थ नंबर, ये आप इसको रिलेट कर सकते हैं। बात करते हैं अदर ऑप्शन की, तो देखिए दो मेजर इवेंट हुए थे 2021 में, यहाँ पर 2020 है सर, ठीक है, 2020 ओलंपिक 2020 और पैरा ओलंपिक 2020, ये जो मेजर इवेंट है ये हुए थे 2021 में, ठीक है। कोविड के कारण 2020 में नहीं हो पाए थे, 2021 में हुए थे। कहाँ पर हुए थे? टोक्यो में हुए थे, ठीक है, टोक्यो जापान में 2021 में हुए थे। अब इनके मैस्कॉट क्या थे, इनके शुभांकर क्या थे? तो देखिए अगर बात करें ओलंपिक 2020 की, इसका शुभांकर था मिराई तोवा, मिराई तोवा, ठीक है। और पैरा ओलंपिक 2020 इसका शुभांकर था सोमाइटी, ठीक है, सोमाइटी। तो तीनों शुभांकर आपको याद रखने हैं। एशियन खेलों के शुभांकर क्या है? कांगकोंग, लियान लियान और चेन चेन, ठीक है। और ओलंपिक का शुभांकर क्या है? मिराई तोवा। पैरा ओलंपिक का शुभांकर क्या है? सोमाइटी, ठीक है। ये तीनों आपको याद रखने हैं। और फीफा 2022 ये कहाँ पर होगा? कतर में होगा, ठीक है, कतर में होगा फीफा वर्ल्ड कप 2022 में। तो इस प्रश्न से आपको इतने पॉइंट याद कर लेने हैं। बट अगला क्वेश्चन है, संविधान के संशोधन के जरिए भारत में आर्थिक आरक्षण पारित किया गया, ठीक है। तो यहाँ पर बात हो रही है ईडब्ल्यूएस की, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन की बात हो रही है। तो इसमें पूछा गया है कि कौन सा संविधान संशोधन है जिसके जिसके बाद जो है ईडब्ल्यूएस जो है ये लागू किया गया। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, 103वां संविधान संशोधन, ठीक है। तो 103वां संविधान संशोधन आता है 2019 में। इसी के तहत जो है इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन को जो है आरक्षण प्रोवाइड किया गया। कितना प्रतिशत आरक्षण दिया गया है? 10% आरक्षण दिया गया है, ठीक है। अब देखिए जो ऑप्शन है 101 से लेकर 104 तक, ये सभी संविधान संशोधन आपके लिए महत्वपूर्ण है। तो देखिए 101वां संविधान संशोधन ये जीएसटी से संबंधित है। जीएसटी कब लागू होता है? 1 जुलाई 2017 से, ठीक है। दूसरा है 102वां संविधान संशोधन, ये है एनसी बीसी से संबंधित, नेशनल कमीशन बैकवर्ड क्लासेस से संबंधित है, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग से संबंधित है। तो देखिए एक 1993 में पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन किया जाता है, लेकिन इसको संवैधानिक दर्जा नहीं दिया जाता है, ठीक है। इसके बाद देखिए 2018 का अधिनियम आता है, इस पर इस पर इसके बाद जो है इसको संवैधानिक दर्जा दिया जाता है और दो क्लॉज जोड़े जाते हैं भारतीय संविधान में, 338 बी जो है और 342 ए, ये जो है इससे संबंधित क्लॉज हैं, ठीक है, इससे संबंधित आर्टिकल है, आपको याद रखने हैं। संविधान संशोधन 102 किससे संबंधित है? राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग से संबंधित है और इसी के तहत जो है राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को जो है संवैधानिक दर्जा दिया जाता है। इससे संबंधित आर्टिकल 338 बी है और 342 ए है, ठीक है। 338 बी है और 338 ए जो है ना, ये 338 ए जो है ये अनुसूचित जाति आयोग, अनुसूचित जनजाति आयोग से संबंधित है, ठीक है। इसके बारे में कभी बात करेंगे बाद में। इसका नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन था 103 संविधान संशोधन, ये संबंधित है ईडब्ल्यूएस से, ठीक है, 2019 में आता है। अगला है 104वां संविधान संशोधन, ठीक है, ये काफी इंपॉर्टेंट संविधान संशोधन है भी। ये संबंधित है आरक्षण से, किसके आरक्षण से? जो एस सी एस टी को आरक्षण मिलता है ना, इससे संबंधित है। इसको जो है इस आरक्षण की अवधि को जो है 10 साल बढ़ा दिया गया है और, ठीक है, इस अवधि को कर दिया गया है 2030 तक। एक तो ये था इसमें। दूसरा इसमें क्या हुआ संशोधन कि जो एंग्लो इंडियन का पद था उसको अब समाप्त कर दिया गया है, ठीक है। एक एंग्लो इंडियन नॉमिनेट किया जाता था विधानसभा में, दो नॉमिनेट किए जाते थे लोकसभा में, तो उसको अब समाप्त कर दिया गया है 104वें संविधान संशोधन के बाद। और लेटेस्ट जो संविधान संशोधन है 2021 का संविधान संशोधन है, वो है 105वां संविधान संशोधन। ये भी काफी महत्वपूर्ण है क्योंकि ये लेटेस्ट संविधान संशोधन है। ये जो संविधान संशोधन है ये एक्चुअल में संबंधित है 102वें संविधान संशोधन से, ठीक है। 102वें संविधान संशोधन में क्या था कि जो ओबीसी कास्ट है उसको कैटेगराइज करने का अधिकार किसके पास था? वो राष्ट्रपति के पास था। जैसे गवर्नमेंट के फॉर्म निकलते हैं तो ओबीसी में कौन-कौन से व्यक्ति आएंगे, ओबीसी में कौन-कौन आएगा, इसका अधिकार राष्ट्रपति के पास था, ठीक है। राष्ट्रपति जो है राज्यपाल की परामर्श पर जो है आ, उनको कैटेगराइज करता था ओबीसी कैटेगरी वालों को, ठीक है। लेकिन 105वें संविधान संशोधन के बाद क्या हुआ कि ये अधिकार दिया गया राज्य को, ठीक है। राज्य भी इसको चिन्हित कर सकता है कि कौन-कौन सी ओबीसी कास्ट में आ सकता है। और अगर केंद्र की बात आती है, केंद्र अगर गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट की बात है तो सेंट्रल गवर्नमेंट में राष्ट्रपति उसको कैटेगराइज कर सकता है, इसको चिन्हित कर सकता है, ठीक है। तो 105वां संविधान संशोधन भी एनसीबीसी से संबंधित है, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग से संबंधित है। दोनों जो है 102, 105 आपको ऐसे ही याद कर लेने हैं। बाकी 101 है जीएसटी से संबंधित, 103 है ईडब्ल्यू से संबंधित और 104वां संविधान संशोधन संबंधित है। एक तो आरक्षण से है जिसको 10 साल बढ़ा बढ़ा दिया गया है, दूसरा है एंग्लो इंडियन का पद जो है समाप्त कर दिया गया है। तो इस प्रश्न से इतना आपको याद रखना है।
नेक्स्ट है, जन्म और मृत्यु के पंजीकरण का अधिनियम वर्ष में लागू किया गया। तो कौन से वर्ष में लागू किया गया? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी 1969 में ये लागू किया गया। ठीक है, इस टाइप के अधिनियम आपसे बहुत ज़्यादा पूछ लिए जाते हैं, रैंडमली आ जाते हैं इस टाइप के क्वेश्चन जो आपने देखे नहीं होते हैं, तो आपको ऐसे अधिनियम याद कर लेने हैं। देखिए जो ऑप्शन दिए गए हैं ये भी अधिनियम है, इनको भी आपको याद करना है। जैसे 1972 में आता है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट आता है, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम आता है। ठीक है, 1972 में वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट आता है। ठीक है, 1972। 1948 में क्या आता है? न्यूनतम मजदूरी अधिनियम, न्यूनतम मजदूरी अधिनियम 1948 का है। ठीक है, 1856 का क्या है? ये है विधवा पुनर्विवाह अधिनियम, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब का है? 1856 का है। तो ये सारे अधिनियम आपको याद कर लेने हैं। अगला प्रश्न है, आईपीएल 2020 का खिताब किस टीम ने जीता? तो देखिए आईपीएल 2021 की बात करें तो ये खिताब जीता है चेन्नई सुपर किंग ने, सीएसके ने। ठीक है, और 2020 की बात करें तो ये खिताब जीता था मुंबई इंडियंस ने, ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। 2020 में किसने जीता था? मुंबई इंडियंस ने, और 2021 में चेन्नई सुपर किंग ने। ठीक है, 2021 से रिलेटेड पॉइंट आपको बता देता हूं मैं। 2021 में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले प्लेयर थे ऋतुराज गायकवाड़, ये भी चेन्नई के थे, इनको मिला था ऑरेंज कैप। ठीक है, ऑरेंज कैप मिलता है जो सबसे ज्यादा रन बनाता है, तो ऑरेंज कैप होल्डर थे ऋतुराज गायकवाड़। और पर्पल कैप होल्डर थे, पर्पल कैप ये मिला था हर्षल पटेल को, ये दिल्ली कैपिटल के हैं। ठीक है, इनको मिला था। तो एक तो आपको याद रखना है कि 2021 में कौन जीता? चेन्नई सुपर किंग। 2020 में कौन जीता आईपीएल? मुंबई इंडियंस। और इसके साथ दो आईसीसी इवेंट को आपको याद रखना है, 2021 में हुई है, मेजर इवेंट है ये भी। ठीक है, तो एक तो है आपका world test championship, world test championship ये 2021 में हुई है, ये जीता है न्यूजीलैंड ने। ठीक है, न्यूजीलैंड ने इसको जीता है, किसको हराया था? इंडिया को हराया था वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप। ठीक है, दूसरा अभी रिसेंट में ही हुआ है, सेकंड है, ये है T twenty world cup, T twenty world cup ये जीता है ऑस्ट्रेलिया ने न्यूजीलैंड को हराकर। किसने किसको हराकर? ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया ने किसको हराकर जीता है? न्यूजीलैंड को हराकर। और ये कहाँ हुआ था, वेन्यू क्या था इसका? ये था यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट में हुआ था ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021। ठीक है, तो क्या क्या आपको याद रखना है, 2020 का आईपीएल किसने जीता? मुंबई इंडियंस ने। 2021 का किसने जीता? सीएसके ने। आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप किसने जीती है? ये जीती है न्यूजीलैंड ने, रिसेंट के एग्जाम में पूछा गया था ये। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 किसने जीता है? ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। और कहाँ हुआ था ये? यूएई में हुआ था। ठीक है, और 2022 का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप कहाँ होगा? ये ऑस्ट्रेलिया में होगा। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया में। तो ये पॉइंट आपको याद कर लेने हैं इस प्रश्न से। अगला प्रश्न है, दुर्गापुर इस्पात संयंत्र किस देश के सहयोग से स्थापित किया गया था? तो देखिए यहाँ पर आपको चार दोस्तों के नाम याद रखने हैं। चार दोस्त हैं, एक है बोझारू, बोझारू, दूसरा है भिछरू, तीसरा है दुपब, चौथा है राउज। ठीक है, ये चार आपके दोस्त हैं, इनके नाम आपको कंठस्थ याद करने हैं। ठीक है, स्पेलिंग सही याद करने हैं, नहीं तो आपका दोस्त नाराज हो जाएगा। तो चार जो मेन इस्पात संयंत्र हैं जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, चार स्टील प्लांट के बारे में, तो वो आपको याद करने हैं इस ट्रिक से। आप अपनी ट्रिक भी बना सकते हैं, एक बार इसको देख लीजिएगा, याद होता है तो आपको। ठीक है, तो बो से आता है, पहला हमारा आता है बोकारो स्टील प्लांट। ठीक है, बोकारो इस्पात संयंत्र ये है झारखंड में, जहां से आ गया हमारा झारखंड में है स्थित है, और रूस से आ गया, रूस की सहायता से इसको बनाया गया था। दूसरा है भिलाई, भिलाई है, ठीक है, भिलाई ये है आपका छत्तीसगढ़ में, और ये भी रूस की सहायता से बनाया गया था भिचरू। तीसरा है आपका दुपब, ये है दुर्गापुर, दुर्गापुर जो हमारा क्वेश्चन था पश्चिम बंगाल में स्थित है, पौ से, और बौ से ब्रिटेन की सहायता से बनाया गया था। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब है। ठीक है, राउज देखिए राउरकेला और उड़ीसा में स्थित है, ऊ से जौ से जर्मनी की सहायता से बनाया गया था। ठीक है, तो ये जो है आप चार दोस्तों के नाम जो है अच्छे से याद कर लीजिए, ये एक ट्रिक है, आप इस, इस ट्रिक से इसको याद कर सकते हैं, बस आपको चार नाम ही याद करने हैं। ठीक है, बोझारू, भिचरू, दुपब, राउज। बोकारो झारखंड में रूस की सहायता से, भिलाई जो है छत्तीसगढ़ में रूस की सहायता से, दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में है ब्रिटेन की सहायता से, राउरकेला उड़ीसा में है जर्मनी की सहायता से। ठीक है, तो इस प्रश्न से आपको इतना याद रखना है, ये सारे स्टील प्लांट है, इस्पात संयंत्र हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए जो नेशनल और इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन है इनसे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं, जो राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय संस्थान है इनसे क्वेश्चन हमेशा बनते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन ए जो है नाबार्ड 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी ये सही है। W H O World Health Organization 7 अप्रैल 1948 सही है। संयुक्त राष्ट्र 24 अक्टूबर 1945 ये भी सही है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं, ये सारे जो है सही है। तो नाबार्ड की स्थापना होती है 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को। आप थोड़ा कमेंट बॉक्स में बताइए कि नाबार्ड की फुल फॉर्म क्या होती है, कमेंट करके बताइए। ठीक है, डब्ल्यू एच ओ देखिए 7 अप्रैल 1948 को इसकी स्थापना होती है, इसीलिए 7 अप्रैल को हम विश्व स्वास्थ्य दिवस वर्ल्ड हेल्थ डे के रूप में मनाते हैं। ठीक है, यूनाइटेड नेशन की स्थापना होती है संयुक्त राष्ट्र की 24 अक्टूबर 1945 को, इसीलिए 24 अक्टूबर को यूनाइटेड नेशन दिवस के रूप में मनाया जाता है। सैन फ्रांसिस्को में इसकी स्थापना होती है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है? न्यूयॉर्क में स्थित है। ठीक है, न्यूयॉर्क में। और डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय है आपका जिनेवा स्विट्जरलैंड में। ठीक है, जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय स्थित है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, शुंग वंश के बाद किस वंश ने भारत पर राज किया? तो देखिए फ्रेंड्स, आपने महाजनपद काल के बारे में पढ़ा होगा, 16 महाजनपद थे, उसमें से सबसे बड़ा और ताकतवर महाजनपद उभर के आया था मगध महाजनपद। ठीक है, तो मगध महाजनपद पे राज करने वाले वंशों के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो देखिए सबसे पहले मगध पर शासन करता है हर्यक वंश, हर्यक वंश की स्थापना करता है बिंबिसार, ठीक है। इसके बाद आता है शिशुनाग वंश, शिशुनाग इसकी स्थापना करता है। इसके बाद आता है नंद वंश, महापद्मनंद इसकी स्थापना करता है। और इसका ही अंतिम शासक होता है घनानंद, जिसको हराकर चंद्रगुप्त मौर्य जो है मौर्य शासन की नींव डालता है, ठीक है। इसके बाद आ गया मौर्य वंश, मौर्य के बाद आते हैं शुंग वंश, ठीक है, शुंग वंश। और शुंग के बाद आता है आपका कण्व वंश या कर्ण वंश, ठीक है। तो शुंग के बाद ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, कर्ण वंश या कर्ण वंश, ठीक है। और कर्ण वंश के बाद सातवाहन, ठीक है, सातवाहन वंश। तो ये सात वंश हैं जिन्होंने मगध पर शासन किया था, ठीक है। तो इस प्रश्न से इतना आपको याद रखना है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? फिर से सुमेलित वाला क्वेश्चन आ गया है। तो देखिए राष्ट्रीय वन नीति 1952 सही है। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम मैंने आपको बताया था वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972, वन संरक्षण अधिनियम 1986, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986। तो देखिए पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 में आता है, ठीक है, लेकिन जो वन संरक्षण अधिनियम है ये 1980 में आता है, ठीक है, 1980। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा, ये सही सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो क्या याद रखना है आपको, राष्ट्रीय वन नीति कब आती है? 1952, लेकिन इससे पहले वन नीति एक और आ जाती है आपका अठारह सौ चौरानवे में, ठीक है। लेकिन ये ब्रिटिशर्स के द्वारा लाई जाती है वन नीति। अगर हम भारत सरकार की बात करें तो राष्ट्रीय वन नीति आती है 1952 में, ठीक है, 1952 में आती है। इसके बाद इसमें ही संशोधन किया जाता है। इसके बाद नई वन नीति आती है 1988 में, ठीक है, इसी में संशोधन करके इसी में कुछ सुधार किए जाते हैं, 1988 में आती है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972, वन संरक्षण अधिनियम 1980 और पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986, ठीक है, दोनों को आप अच्छे से याद कर लीजिए, 1980 और 1986। अगला प्रश्न है, भारतीय प्रायद्वीप की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो देखिए भारतीय प्रायद्वीप यानी कि दक्षिण भारत की आपसे पूछी है सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए गुरु शिखर जो है ये अरावली की सबसे ऊंची चोटी है। अनाईमुदी जो है ये आपका पश्चिमी घाट जो है उसकी सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। और डोडाबेटा जो है ये आपकी नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी है, नीलगिरी, ठीक है। तो यहाँ पर इसका आंसर सही है अनाईमुदी, ठीक है। ये जो है आपकी भारतीय प्रायद्वीप की सबसे ऊंची चोटी है, यानी कि दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। और अरावली देखिए ये सबसे पुरानी माउंटेन है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए सबसे प्राचीन जो माउंटेन है वो कौन से है, तो वो अरावली पर्वत है सब, ठीक है। और सबसे नवीनतम कौन सा है, तो वह है हिमालय पर्वत, हिमालय पर्वत। और हिमालय कैसा माउंटेन है, ये वलित माउंटेन है, फोल्ड माउंटेन है, ठीक है। ये भी पूछा जाता है कई बार एग्जाम में, हिमालय किस प्रकार का माउंटेन है, तो ये फोल्ड माउंटेन है, वलित माउंटेन है, ठीक है। और महाबलेश्वर देखिए ये कहाँ है, ये महाराष्ट्र में है, ठीक है। महाबलेश्वर से एक फेमस नदी निकलती है जिसका नाम है कृष्णा नदी, ठीक। कृष्णा नदी कहाँ से निकलती है, महाबलेश्वर से निकलती है। और इसकी एक सहायक नदी बहुत बार पूछा जाता है, तुंगभद्रा नदी। तुंगभद्रा नदी किसकी सहायक नदी है, ये है कृष्णा नदी की सहायक नदी है, ठीक है। और तुंगभद्रा नदी से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, विजयनगर साम्राज्य जो था ये तुंगभद्रा नदी के तट पर था, ठीक है। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी, तो ये की थी 1336 में हरिहर और बुक्का ने, ठीक है। तो इस प्रश्न से आपको इतना याद रखना है। नेक्स्ट है, भारत का सर्वाधिक कोयला भंडार पाए जाते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, झारखंड में। तो देखिए झारखंड में जो है भारत के सबसे अधिक कोयला भंडार पाया जाता है, ठीक है। तो देखिए कोयले से क्वेश्चन बन सकते हैं आपके एग्जाम में, क्योंकि हाल ही में चर्चा में भी था कोयला, क्योंकि कोल शॉर्टेज हुई थी हाल ही में पूरे देश में, इवन आपका पूरे वर्ल्ड में कोल शॉर्टेज हुई थी, ठीक है। कोयला भंडार वाला क्वेश्चन देखिए आप दो तरह से आपसे पूछा जा सकता है। एक तो आपसे पूछा जा सकता है कि सर्वाधिक कोयला भंडार कहाँ पर स्थित है, दूसरा आपसे पूछा जा सकता है कि सर्वाधिक कोयला उत्पादक राज्य कौन सा है। अगर आपसे पूछा जाए सर्वाधिक कोल भंडार कहाँ पर स्थित है, कोयला भंडार कहाँ पर स्थित है, तो झारखंड में स्थित है। अगर उत्पादक पूछा जाए, उत्पादक कौन सा राज्य है, तो आपका सही आंसर होगा छत्तीसगढ़, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ रिसेंट डेटा के हिसाब से, हालांकि आपकी बुक में कुछ और हो सकता है, लेकिन रिसेंट डेटा के हिसाब से जो है छत्तीसगढ़ जो है सबसे ज्यादा उत्पादक राज्य है कोयला का, ठीक है। सबसे अधिक भंडार कहाँ पर स्थित है, ये झारखंड में स्थित है, ये आपको याद रखना है। इससे पहले उड़ीसा था सबसे ज्यादा उत्पादक, लेकिन अभी जो है रिसेंट में छत्तीसगढ़ है, ठीक है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, निम्न मुस्लिम शासकों में से किस एक ने मूल्य नियंत्रण पद्धति को पहली बार लागू किया था? तो इस प्रश्न का सही जवाब है option number A, Alauddin Khilji, ठीक है। मूल्य नियंत्रण या बाजार नियंत्रण पद्धति आपसे पूछा जाए तो अलाउद्दीन खिलजी ने इसको स्टार्ट किया था, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी खिलजी वंश का शासक था। अगर खिलजी वंश की बात करें तो 1290 से लेकर 1320 तक खिलजी वंश चलता है और ये सबसे कम शासन करने वाला सल्तनत काल में वंश होता है खिलजी वंश, ठीक है। 30 साल का इसका शासन होता है। और अलाउद्दीन खिलजी की बात करें तो 1296 में गद्दी पर बैठता है और 1316 तक ये गद्दी पर रहता है, ठीक है। जलालुद्दीन खिलजी के बाद जो है अलाउद्दीन खिलजी आता है 1296 से लेकर 1316 तक, और बाजार नियंत्रण या मूल्य नियंत्रण पद्धति को यही शुरुआत करता है, इसकी ये शुरुआत करता है, ठीक है। और स्थायी सेना, स्थायी सेना और नगद वेतन की शुरुआत भी यही करता है, ठीक है। हुलिया प्रथा ये चलाता है और चराई और गढ़ी कर ये लगाता है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है अलाउद्दीन खिलजी से आपको याद होने चाहिए। अगला प्रश्न है, भारतीय इतिहास में 12 मार्च 1930 की तिथि जानी जाती है। तो आपसे पूछा गया है 12 मार्च 1930 की तिथि किस लिए फेमस है भारतीय इतिहास में? तो देखिए 12 मार्च 1930 को होता है दांडी मार्च स्टार्ट, ठीक है। 12 मार्च को स्टार्ट होता है और 6 अप्रैल तक ये चलता है, ठीक है। 24 दिन की यात्रा होती है। गांधी जी दांडी पहुंचकर जो है नमक के कानून को तोड़ते हैं, ठीक है। और इसी के बाद जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन स्टार्ट होता है, ठीक है। तो नमक का कानून क्या था, जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने जो नमक को बनाने का मतलब प्रोडक्शन का और बेचने का अधिकार जो है अपने पास रख लिया था, ठीक है। मतलब कि इंडियन उसको बना भी नहीं सकते थे और बेच भी नहीं सकते थे, और अगर ऐसा करते थे तो उन पर जो है टैक्स लगाए जाते थे, हैवी ड्यूटी लगाई जाती थी, ठीक है। तो यही था नमक कानून, और जो जिसे गांधी जी ने जो है नमक बनाकर दांडी में नमक के कानून को तोड़ा था। कब? 6 अप्रैल 1930 को। 12 मार्च से स्टार्ट होता है, 24 दिन की यात्रा होती है, 6 अप्रैल तक को यहाँ पर नमक का कानून तोड़ा जाता है। और गांधी जी जो है 12 मार्च को अपने 78 जो है अनुयायी 78 साथियों के साथ निकलते हैं दांडी के लिए, ठीक है।
प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब होता है? नवंबर 1930 में होता है। गांधी इरविन समझौता कब होता है? 5 मार्च 1931 को, ठीक है। जलियांवाला बाग 13 अप्रैल 1919 को, ठीक है। तो ये आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखने हैं। दांडी मार्च स्टार्ट होता है 12 मार्च से 6 अप्रैल तक। प्रथम गोलमेज सम्मेलन नवंबर 1930 में, गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 को और जलियांवाला बाग हत्याकांड जो है 13 अप्रैल 1919 को होता है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट इस क्वेश्चन से आपको याद रखने हैं और इस प्रश्न का सही जवाब है option number A, Mahatma Gandhi द्वारा दांडी मार्च हेतु 12 मार्च 1930 जो है तिथि जानी जाती है। अगला प्रश्न है, विश्व बाघ दिवस वर्ल्ड टाइगर डे कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन आपके सामने है 16 सितंबर, 29 जुलाई, 29 अगस्त, 23 दिसंबर। तो देखिए 16 सितंबर को मनाया जाता है ओजोन दिवस, ठीक है, ओजोन दिवस। और 29 जुलाई को मनाया जाता है विश्व बाघ दिवस। ऑप्शन नंबर 20 का सही जवाब है, ठीक है। और 29 अगस्त को मनाया जाता है नेशनल स्पोर्ट्स डे, ठीक है, राष्ट्रीय खेल दिवस। और 23 दिसंबर को मनाया जाता है किसान दिवस, ठीक है, किसान दिवस, नेशनल फार्मर डे मनाया जाता है 23 दिसंबर। काफी महत्वपूर्ण ये भी दिवस है, इसको भी आप याद कर लीजिए। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, 29 जुलाई को मनाया जाता है राष्ट्रीय बाघ दिवस। अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद में कानून का समान संरक्षण का प्रावधान है? तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 14। तो देखिए अनुच्छेद 14 जो है विधि के समक्ष समानता, समानता का अधिकार आपका आता है आर्टिकल 14 से लेकर आर्टिकल 18 तक, ठीक है। तो आर्टिकल 14 में क्या है, विधि के समक्ष समानता या कानून का समान संरक्षण जो है आर्टिकल 14 में उल्लेखित है। आर्टिकल 15 में क्या है, आर्टिकल 15 में है धर्म, लिंग, जाति के आधार पर हम किसी से भेदभाव नहीं कर सकते। तो धर्म, जाति या लिंग के आधार पर समानता का उल्लेख जो है अनुच्छेद 15 में किया गया है। अनुच्छेद 17 काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। अस्पृश्यता, छुआछूत जो है इसी से संबंधित है अनुच्छेद 17। अनुच्छेद 18 इसमें उपाधियों का अंत है, ठीक है, कोई भी उपाधि नहीं रख सकता। जैसे पहले के टाइम पर शासक रखते थे राजा, महाराजा, बादशाह, सुल्तान, ये तो ये उपाधियों का अंत कर दिया गया है, ठीक है। तो अनुच्छेद 18 में उपाधियों का अंत है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। विधि के समक्ष समानता या कानून का समान संरक्षण जो है अनुच्छेद 14 में उल्लेखित है। तो ये थे एक्सपेक्टेड कुछ क्वेश्चन आपके वीडियो, vpdo और पीसीएस प्री एग्जामिनेशन के लिए। और ये क्वेश्चन जो है आपके पटवारी लेखपाल में भी काम आएंगे। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो, तो कमेंट बॉक्स में बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो हम क्वेश्चन को बढ़ाएंगे, नेक्स्ट वीडियो में 20 या 25 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो ये है इस वीडियो का end. Thanks for watching and God bless you all.